गर्मियाँ आ चुकी हैं और गर्मियों के साथ ही आ चुका है हम सबका फेवरेट फ्रूट मैंगो। तो आज इसी मैंगो से हम बनाएँगे no bake mango cheese cake. इसे हम केक टिन और ग्लास दोनों में ही बनाएँगे। तो Mango Cheesecake बनाने के लिए जो हमें फर्स्ट लेयर रेडी करना है वो रेडी करेंगे हम बिस्किट्स के साथ। तो यहाँ पे आप कोई सा भी बिस्किट ले सकते हैं। बिस्किट्स को थोड़ा सा क्रश करके हम डाल देंगे मिक्सर जार में और इसका हमें एक फ़ाइन सा पाउडर रेडी करना है। ये देखिए बिल्कुल फ़ाइन पाउडर रेडी किया है। और अब हम लेंगे बटर। बटर को मेल्ट करके इस पाउडर के साथ हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब लेंगे केक टिन और केक टिन पे बटर पेपर लगा देंगे और उसके बाद हम इसमें ट्रांसफ़र करेंगे ये हमारी फर्स्ट वाली लेयर यानी कि बिस्किट वाली लेयर। तो ये जो बिस्किट है इसका पाउडर है, इसे सेट होने में थोड़ा सा समय लग सकता है, इसलिए हम इसे अच्छे से स्प्रेड करके चार से पाँच मिनट के लिए पहले हम इसे फ्रिज में रख देंगे। तो पहले इसे इक्वली हम स्प्रेड कर लेते हैं ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। और अब इसे हम फ्रिज में रख देते हैं पाँच से सात मिनट के लिए। जब तक रेडी करते हैं नेक्स्ट लेयर, और नेक्स्ट लेयर के लिए यहाँ लिए हैं मैंने मैंगो, दो मैंगो लिए हैं मैंने। तो मैंगो को कट करेंगे और इसका हम पल्प रेडी कर लेंगे। तो मैंने इसे मिक्सर में पीस लिया है। साथ ही ले लेंगे 200 ग्राम पनीर। पनीर को भी हम छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। और अब लेते हैं एक मिक्सर जार और मिक्सर जार में ट्रांसफ़र करते हैं इस पनीर को। साथ ही हम ले लेंगे चीज़ क्यूब्स। तो यहाँ मैंने दो चीज़ क्यूब लिए हैं और ये जो चीज़ क्यूब्स हैं ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। और अब लेंगे चार चम्मच हंग कर्ड यानी कि एकदम गाढ़ा दही, जिसमें से मैंने पानी को अलग कर दिया है छानकर। और छः बड़े चम्मच लेंगे शुगर पाउडर। शुगर पाउडर की क्वांटिटी डिपेंड करती है कि आपका मैंगो कितना मीठा है। तो अगर मैंगो कम या ज़्यादा मीठा है तो आप शुगर पाउडर को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही हम ऐड कर देंगे आधा मैंगो पल्प और इसे पीस कर एक स्मूथ सा बैटर हम इसका रेडी करेंगे। तो अगेन हम लेते हैं केक टिन और उसके ऊपर ये जो हमारी सेकंड वाली लेयर है ये हम डाल देंगे। इसे भी अच्छे से स्प्रेड करेंगे हम और पाँच से सात मिनट के लिए हम वापस से इसे फ्रिज में रख देते हैं। जब तक हम रेडी कर लेते हैं ग्लास, तो सेम प्रोसेस से ग्लास में हम सबसे पहले डालेंगे ये बिस्किट वाली लेयर।
और उसके ऊपर डाल देंगे हम ये मैंगो और पनीर वाली लेयर। इस केक को ना बनने में बहुत समय नहीं लगता है, बस जब ये रेडी हो जाता है तो हमें इसे फ्रिज में रखना पड़ता है दो से तीन घंटे के लिए, उसी में समय लगता है। तो यहाँ केक टिन भी मैंने निकाल लिया है और केक टिन के ऊपर अब हम डालेंगे थर्ड वाली लेयर, यानी कि हम डालेंगे इसके ऊपर मैंगो पल्प। आप चाहें तो यहाँ पे मैंगो के छोटे छोटे पीसेस कट करके भी डाल सकते हैं। और अब रखेंगे हम इसे तीन घंटे के लिए फ्रिज में। इसी तरह से ये जो ग्लास है, ग्लास पे भी हम डालेंगे थर्ड वाली लेयर यानी कि मैंगो पल्प, और इसे हम फ्रिज में रख देंगे। ये देखिए तीनों लेयर कितनी अच्छी दिख रही हैं इसके ऊपर। तो तीन घंटे बाद हमारा ये जो Mango Cheese Cake है ये बनकर रेडी हो चुका है। ये देखिए अच्छे से तीनों लेयर सेट हो गई हैं और साथ ही जो हमारा ग्लास है वो भी रेडी हो चुका है। तो बस कट कीजिए, खाइए और एंजॉय कीजिए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और देखते रहिए Cook with Gurmeet. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.